हालो फ्रेंड्स यू आर्मस्ट वेलकम इन फिजिक्स इन इजिवे मित्रों फिजिक्स इन इजिवे में आपका बहुत बहुत स्वागत है एक रिकल्चा फिजिक्स में मित्रों हमने पिछले वीडियो क्लिप में ब्रित्य गती किसे कहते हैं उसको देखा था ब्रित्य गती में रेखी विस्थापन क्या होता है उसको देखा था और साथ ही कोड़ी विस्थापन क्या होता है उसको भी देखा था और रेखी विस्थापन या कोड़ी विस्थापन में जो शम्मंद है उसको उनने देखा था आजंग रेखिये बेग, कोड़िये बेग और इस बृत्तिय पत्पर गती करें वस्तु के आवर्थकाल एवं अबृत्ति से सम्मधित कुछ तप्चे को देखेगी तो सबसे पहले हम देखते हैं आवर्थकाल क्या होता है आवर्थकाल जैसे यह कोई बस्तु बिंदू ए पर है और बित्ता कारपत पर गती कर रही है तो एक चक्कर क्योंकि बार-बार यह बित्ता कारपत पर गती कर देखे चकर को पुरा करके अपना ये पर आएगी एक चक्कल पूरा करने में जितना इसको समय लगता है उसी समय को क्या कहते हैं आब अर्टकाल कहते हैं तो उसका अब लिखेंगे कि बृद्धाकार पत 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 गती कर रहे वस्तू को एक आवट एक चक्कर चक्कर को आवट भी कहते हैं एक चक्कर पूरा करने में जितना समय लगता है लगता है उसी समय को वस्तू का आवर्टकाल कहते हैं वस्तू का आवर्टकाल कहते हैं इसे कैप्टर्टी से प्रदर्शित करते हैं करते हैं यह हमारा आवर्टकाल की परिवासा हो गए कि एक चक्कर पूरा करने में जितना समय लगता है उसी समय को वस्तू का आवर्टकाल कहते हैं आगे हमारा एक और टापिक इसमें आवर्ट्टी तो आप जैसा की जानते हैं कि वित्ता कार्पात पर गती कर रहा वस्तू कि अगर जिन दू ए से गती प्रार्णा करता है तो बार बार एक चक्कल पूरा करके पुना ए पर आगया फिर दूसरा चक्कल पूरा करके पुना यानि बार बार किसी एक बिंदु पर आता रहता है तो एक सेकंड ने जितना चक्कर पूरा करके वह एक बिंदु पर आ रहता है उन्हीं चक्करों की संख्या को हम क्या करते हैं आप बृत्ती कहते हैं कि वित्तिय पत्र पर बित्तिय पत्र पर गती कर रहें किसी वस्तु दौरा एक सेकंड ने जितना चक्कर इसी को आवर्थ भी कहते हैं इसी को लां गलते हुआ पुरा गलते हैं कि आप बित्ति कहते हैं कि कहते हैं कि कि इसी कि एक सेकेंड में यह किये गए चक्रों की संख्या होने कराब दे इसको हम एन से लिखते हैं इसे एन से कि प्रदर्सित करते हैं कि एन से प्रदर्सित करते हैं अब इस एन और इस टी या कहले कि इस आबृत्ति और इस आवर्थकाल में एक संबन्द होता है जैसे इस संबन्द को देखने के लिए जीतने समय में वस्तु एक चक्कल तूरा कर लती है उसी समय को हम क्या करते हैं आवर्थकाल करते हैं तो चूर्थी समय में एक चक्कल पूरा करते हैं क्योंकि ती वस्तु का आवर्थ काल है तो उसको आप ऐसे नहीं सेखते हैं इच्छों कि वस्तु ती समय में एक ती समय में एक आवर्थ या एक चक्कर पूरा करती है तो एक सिकड्ड में कितना चक्कर पूरा करी आता है एक सेकंड में छक्करण की संख्या तो ती सेकंड में एक चकर तो एक सेकंड में एक बटा ती चकर यानि 1y पषंव कि ये इसी एक सब्रिव जिना और लकुद को एकसिन जिना ऑस पूरा लिबता है उसी सब्रिजा सब्रें-आघ की आफ औरुने पहलता है आम आघ पांड एक भारगे मैं वेन टी ऑज walking को गुए यहां से आप लिखेगें आवात काल एवं आप बृति में समध यहां पर आप देख लिए हैं कि आप बृति जो होती है आवात काल का उड़िटा होता है क्या लिखेंगे क्योंकि तीन समय में एक चक्कत एक आवात पूरा होता है पूरा करता है इसलिए से एक सेकंड कितना हो जाएगा एक बटा टी और इसी क्या करते हैं क्या हो जाता है आवात काल या आवर्ति कि आवात का ब्यूत क्रम होता है यानि अगर आप टीन है तो आवात काल क्या हो यदि आबर्टि आवर्टकार्टि और न क्या हो जाएगा आप पूक्प कया उल्टा यह ऑघ Rs. और यह ईहाला हो गया आबर्टकार इह आबर्ट्थ और और lazy यह किया UK अब्ध्थी के जो मात्रक होता है वह प्रती सेकिंड खंडकर्द फिराकर अब्ध्थि का मात्रक परी का मात्रक चोब कि आप ipad 1 x t है चब किनिस N is per 2 1 x t धर्फूर मात्रक तरवूर जएगा 1 x 2 1 upon 2 गरावर क्या था है प्रति 2 किस तो कि आबृति का मात्रगे होता है । प्रति सेकेंड होता है ये हमारा और अबर्थकानगे ये अबर्थकानगी कि शुबंतर अगा आप देखते हैं ग्रेखी वेग में कुड़ी वेग क्या होता है का है संबन्द वाद आगे आप देखते हैं रेखी बेग इम कोणी बेग क्या होता है रेखी बेग ना कातर हैं उसको रेखी चाल करें रेखी चाल क्योंकि यह वस्तु इस ब्रित्ताकार पत्पर गुम तो ब्रित्ताकार पत्पर एक सिकेंड जितनी दूरी तय कर लेती है उसी दूरी को हम क्या कहते हैं रेखी चाल कहते हैं तो लिखेंगे ब्रित्ति पत्पर गती कर रहे हैं वस्तु द्वारा एक सेकेंड में जितनी दूरी टाय की जाती है उसी दूरी को रेखिये चाल कहते हैं रेखिये चाल कहते हैं तो रेखिये चाल को आप जाटते हैं धी से लिखते हैं तो रेखिये गिजपर्ट हो जाएगा इजपर्टू किसी समय अंतरा में अंतरा में चली गई है ब्रित्य पत्पर्दूरी ब्रित्य पत्पर्दूरी बटे समय अब यदि समय अंतराग्टी में ब्रित्य पत्पर्दूरी चली हो तो बेग भी या रेखिय में घीजपर्टू हो जाएगा साथ एस अपन दी एक फार्मला होगे दूसरा फार्मला आवारबन कहाएगा यदि एक आवर्थकाल में या कहले यदि ब्रित्य पत्पर गति कर रहे वस्तू का आवर्थकाल दी हो तो इसे आवर्थकाल T में वह तु एक कुरा चक्काल लगाएगी और एक कुरा चक्काल लगाने में इसको परिदी के बराबर दुरी तै करना पड़ेगा तो यदि विश्टा का पास की तुरिचिया R हो तो परिदी हो जाएगा 2 पाया और बटे आवर्थकाल T तो क्या हो जाएगा रेखी बेग विश्टा परिदी यानि एक परिदी के बराबर जिदनी दूरी चाहिए करेगी वो दूरी बटे एक आवर्थकाल समय यह हो जाता है परिदी वर्थकाल और इसी मों लिखतें 2 पाई आर परिदी वर्थकाल T एक फामुला यह भी हो गया अगला इसी कौन लिख सकते हैं 2 पाई आर इंटू 1 अपमान T और 1 अपमां T को आप जाते हैं आप इर दुर्टी N लिख सकते हैं यह हो जाता है हमारा V22 2πr into n एक और फाम्मुला बनके आगया रेखी बेख का फाम्मुला V22 S upon T जा स T समय में चली गई रेखी दूरी यह विच्ता करको और T समय नतरा आगया एक फाम्मुला यह हो गया दूसरा फाम्मुला V2 एक चक्र कुरा करने में चली गई दूरी 2πr आपके एक चक्र कुरा करने में लगा हुआ यह नहीं चली दूरी तो 2πr upon T एक यह भी दिया हो गया और अगला यहां पर हम 2πr into 1.d लिखकर पे 1.d को n लिख सकते हैं लिखकर 2πr into m एक फाम्मुला यह भी हो गया आगे चुकि यह रेख यह बेख भी एक प्रगार का बेख है विप्ता का पत्पर गती कर रहे है वस्तु का बेख है तो बेख का वहीं मात्रक होगा वहीं भी मिसित्र होगा जो सामाने बेख का होता है तो उसको आपको बेख का मात्रक मीतर पर सेकेंड और देख कभी मिसित्र L T-1 जांते रहेंगे जैसा कि पहले भी आप जांते इसको अब आगे देखिएगा कोडी बेख कोडी बेख का मतला होता है कि एक सेकेंड वस्तु कितना आएंगी निगोंग जाती है या काले कि वस्तु को बिट्ताकारपत की केंडर से मिलाने वाली देखा एक सेकेंड में जितना कोड भूम जाती है उसी कोड भूम क्या कते हैं कोडी बेख कते हैं तो इसको लिखेंगे कि एक सेकेंड में एक सेकेंड में वस्तु को केंडर से इस केंडर से जित्ताकारपत के केंडर से मिलाने वाली देखा मिलाने वाली रेखा जितना कुण केंदर पर अंतरित करती है करती है उसी को कोड़ी बेख कहते है कहते है इसी ओमेगा से प्रदर्सित करते है अधाल में करती हो जाता है कोड़ी किसी समय तरह में तैंक या गया फूर्द में भटे सम्गर अगर टी सेकेंड में ठीटा कोड़ी यह घुम जाता है तो हम ठीटा बटे की आ लेते हैं तो में फॉनमेगा से करती हो जाता है ठीटापन ती यह, एक तुंबं यह लैए mówią, दूसरा एक पूरा चकर लगाने में, वह तु द्वारा टू पाइ आए भी, टू पाइ रेडिया घूं लिया जयता है, तो एक पूरा चकर लगानेम जीतना खुमा जाता हुआ कोड़ बतले, एक चकर पूरा करनेमें जीतना स्ब लगता है बुर्षन क्या जाता है एक और हब्लावर क्या आएगा कि कोड़ी बेव बराबर एक चक्कर पूरा करने में अंतरीत कोड़ बटा आवर्थका और आप जानते हैं एक पूरा चक्कर करने में कोड़ कितना घुमा जाता है तूब बाई तूब बेव ओमेगाईच बल्टू एक पूरा चक्कर करने में तू पाई रेटियन अंगिल घुमाई जाता है और आप अर्ट काल क्या जाता है तक एक ये भी परिवाता बनके आएगी और इसी को आप लिख सकते हैं ओमेगा इसकोर तू पाई अप्टी जगाई और वन भाई टी को आप यह लिख सकते हैं तो तू पाई एन भी हो सकता है और तू पाई भाई टी भी हो सकता है तो ओमेगा इसकोर तू पाई भाई भाई टी भी हो सकता है तू पाई एन भी हो सकता है तिया माना हो गया कोडिय भी और इसका मात्रक इसके मात्रक को देखें तो मात्रक क्या हो जाएगा तू पाई रेडियन है उपर रेडियन लिख युशिं के ये सिंधर सेकेंगे दिखेंगे ज conversation मात्रक हो जाता है बराभर रेडियन के लिस 것은 मात्रक ओगे है और संडैंतambre डिर्गें कोई भीमाद नहीं होता है तो आप लिखेंगे प्रती ऐसे कर दिखेंगे यह बिमी सुत्र जो आपका होगा हो जाएगा L G R U T-1 यहां केवाल आप दी सकते हैं T-1 यह हो गया बिमी सुत्र बिमी सुत्र यह आपका कोड़ी भेग से संब्द तत्य हो गए अब आले कोड़ी भेग तता रेखी भेग में संब्द उक्रम देखेगी क्या होता है कोड़ी भेग तत्ता रेखी भेग में संब्द तो पहले तो आप जानते हैं कि एस इच्पर्टू आर इंटू थीटा होता है पहले से एस रेखी भेग भेग भी और यह लिखते हैं आज और थीटा वाइटी को रित्ते हैं ओमेग तो भी ब्रावर क्या हो गया आज इंटू ओमेग भी हो गया आपका रेखी भेग कि बरावर आप और तरीज्या और ओमेग भी हो गया को रिति ट्रीडेग तो यह हमारा रेखी भेग यह मैं अपको रिति ही हो गया तो आज आंने आप रिति रेखी बेख को देखा और उमीद करते हैं कि तापिक आप को समझ में आया होगा अगर इसमें किसी प्रकार कोई समस्य हो तो प्लीज हमारे यूटूब चैनल के कमेंट बाक्स में कमेंट करके अत्वा वर्तब नंपात प्रकाल करके अपनी समस्य करेंगे यदि वीडियो कि प हमारा हाथ तरह का वीडियो क्लिप आप तक पहुंगता रहे और आपके एंग्रिकल्चर फिजिक्सी मुखंबत पहलती रहे तो आज बस इतना ही अगला टापिक अगले वीडियो क्लिप में एक बार फिर आपके भविशी के रिए बेश्ट आप लग धने को